से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि वर्ष 2023-24 के बजट में सबसे अधिक महत्व युवा वर्ग और उसके भविष्य को दिया गया है। आज नई दिल्ली में कौशल और शिक्षा के माध्यम से युवा सशक्तिकरण इस विषय पर एक वेबीनार को संबोधित करते हुए श्री मोदी ने कहा कि बजट में शिक्षा व्यवस्था को व्यावहारिक और उद्योगों के अनुकूल बनाने पर ध्यान केंद्रित किया गया है। प्रधानमंत्री ने कहा कि नई तकनीक की सहायता से कक्षाओं को अब आधुनिक बनाया जा रहा है। श्री मोदी ने कहा कि अब अध्यापक की भूमिका केवल कक्षा तक सीमित नहीं है और तकनीकी की बदौलत आज दुनिया भर की सूचना सुलभ हो गई है। उन्होंने कहा कि भारत में अब कई डिजिटल और तकनीकी सुविधाएँ उपलब्ध हैं जिनसे विश्वविद्यालयों को और मजबूत किया जा सकता है। श्री मोदी ने कहा कि डीटीएच के जरिए भी विभिन्न भाषाओं में शिक्षा के क्षेत्र में सहयोग मिल रहा है।
कर रही है। कोविड के दौरान ये हमने अनुभव भी किया है। इसलिए आज सरकार ऐसे टूल्स पर फोकस कर रही है जिससे एनीवेयर एक्सेस ऑफ नॉलेज सुनिश्चित हो सके। आज हमारे ई लर्निंग प्लेटफॉर्म स्वयं में तीन करोड़ मेंबर हैं। वर्चुअल लैब्स और नेशनल डिजिटल लाइब्रेरी में भी नॉलेज का बहुत बड़ा माध्यम बनने की संभावना है। डीटीएच चैनल्स के माध्यम से स्टूडेंट्स को भी स्थानीय भाषाओं में पढ़ाई का अवसर मिल रहा है। आज देश में ऐसे अनेक डिजिटल और टेक्नोलॉजी आधारित इनिशिएटिव चल रहे हैं। इन सारे इनिशिएटिव्स को नेशनल डिजिटल यूनिवर्सिटी से और बल मिलेगा।
श्री मोदी ने कहा कि प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 4.0 से आने वाले समय में लाखों युवा और अधिक कुशल बन सकेंगे। उन्होंने कहा कि बजट में राष्ट्रीय प्रशिक्षुता संवर्धन योजना के अंतर्गत 50 लाख युवाओं को वजीफा प्रदान करने का प्रावधान किया गया है। श्री मोदी ने कहा कि प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना 4.0 में दिव्यांगजनों, जनजातीय लोगों और महिलाओं के कौशल संवर्धन के लिए विशेष कार्यक्रम तैयार किए जाएँगे।